Money don't jiggle jiggle. Gone. Gone. Gone.
Guys, अगर आप इंस्टाग्राम में हमेशा रील्स अपलोड करते हैं तो आपने ये रील्स को देखा ही होगा। ये इस टाइम बहुत ही ट्रेंडिंग में है। तो आप इस रील्स को एडिट करके डालेंगे तो आपका वीडियो भी वायरल हो सकता है। इस रील्स का टेम्पलेट भी आपको इंस्टाग्राम में बहुत से मिल जाएंगे, लेकिन उनमें से मुझे कोई भी सही नहीं लगा, तो इसलिए मैं इसमें vn ऐप से एडिट करना बताऊंगी, क्योंकि वो ज़्यादा आसान होगा और वो अच्छे से बनेगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल Technology smart support में। Without further delay let's get started. इस रील्स को एडिट करने के लिए सबसे पहले हमें इन सब फोटो को लेना है, जैसे कि मीशो, मिंत्रा, फूड वाला, या फिर आप जहाँ पर भी अपने मनी को खर्च करते हैं वो सारे पिक्स को आप ले लें। तो अब हम इस रील्स को vn ऐप से एडिट करेंगे। तो हम vn ऐप को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर न्यू प्रोजेक्ट पर, और यहाँ पर हम अपना एक फ़ोटो ले लेते हैं और आठ फ़ोटो या वीडियो, शॉपिंग वाला या फिर फूड वाला, या फिर आपको जो लगाना हो वो ले लें। उसके बाद नेक्स्ट कर लेंगे। अब ओरिजिनल पर क्लिक करेंगे और यहाँ से नाइन रेशियो सिक्सटीन को चूज़ कर लेंगे। फिर यहाँ पर लास्ट में इसका वाटर मार्क है, तो इसे चूज़ करके यहाँ से इसे डिलीट कर लेते हैं। अब ये वाला फ़ोटो मेरा फिट नहीं है, तो इसे इस तरह से जूम आउट जैसे करते हैं उस तरह से हम इस फ़ोटो को फिट कर लेंगे। इसी तरह से आपका जो भी फ़ोटो फिट नहीं है उसे सेलेक्ट करें और फिर इस तरह से फिट कर लें। और फिर पहले फ़ोटो पर आ जाएंगे और यहाँ पर नीचे ट्रिम का ऑप्शन है, इसे चूज़ करेंगे। और हमें इस फ़ोटो को तीन सेकंड करना है, तो ये तीन सेकंड पहले से ही है। अगर आपका तीन सेकंड नहीं है तो आप यहाँ पर थ्री पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टाइप कर लें। फिर राइट के आइकन पर क्लिक कर लेंगे। अब इस आइकन पर क्लिक करके दूसरे फ़ोटो पर आ जाएंगे और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट थ्री वन टाइप कर लेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। इसी तरह से तीसरे फ़ोटो में आ जाती है और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फोर वन टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब चौथे फ़ोटो पर आ जाएंगे और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट थ्री टू टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। इसी तरह से पांचवें फ़ोटो में आ जाएंगे और यहाँ पर 0.47 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब छठवें फ़ोटो पर आ जाती है और यहाँ पर 0.53 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक कर लेंगे। फिर सातवें फ़ोटो पर आ जाते हैं और यहाँ पर 0.42 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। इसी तरह से आठवें फ़ोटो में आ जाएंगे और यहाँ पर 0.36 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं। अब नौवें फ़ोटो पर आ जाते हैं और यहाँ पर 0.50 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं और अब यहाँ से इस आइकन पर क्लिक कर लेंगे और अब यहाँ से इस तरह से इसे जूम कर लेंगे, जिससे एडिटिंग करने में आसानी हो। और अब हम इसमें टेक्स्ट को ऐड कर लेते हैं। तो ये जो लाइन है वाइट कलर का, इसे हम 0.17 सेकंड पर लाएंगे। आपको यहाँ पर टाइमिंग शो होगा। 0.17 सेकंड पर लाने के बाद यहाँ पर आपको टी लिखा हुआ मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे और फिर टेक्स्ट पर। अब ऐड हेडिंग पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर double A N H type कर लेंगे। फिर एफ एफ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसके फॉन्ट को चेंज कर लेते हैं। और अब इस पर क्लिक करके इसके कलर को चूज़ कर लेंगे और यहाँ पर हम इसे फिट कर लेंगे इस तरह से स्क्रॉल करके। हमें यहाँ पर एक इमोजी को ऐड करना था तो हम उसे भूल गए हैं, तो हम इस पर क्लिक करके इमोजी को भी ऐड कर लेते हैं। और अब इस लाइन को 0.31 सेकंड पर लाएंगे और फिर ये टी जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे। फिर टेक्स्ट पर। अब ऐड ए हेडिंग पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एच ए टाइप कर लेंगे। फिर एफ एफ पर क्लिक करके फॉन्ट को चेंज कर लेते हैं और इस पर क्लिक करके इसके कलर को चूज़ कर लेंगे। और अब राइट के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं और इसे भी इस तरह से स्क्रॉल करके इसके नीचे फिट कर लेंगे। और फिर इस लाइन को 0.41 सेकंड पर लाएंगे।
और फिर से टी पर क्लिक करेंगे, फिर टेक्स्ट पर, अब ऐड हेडिंग पर और यहाँ पर एच डबल ए टाइप कर लेंगे और इमोजी को भी लगा लेते हैं। उसके बाद एफ एफ पर क्लिक करके इसके फॉन्ट को चेंज कर लेते हैं। फिर इस पर क्लिक करके इसके कलर को चूज़ कर लेंगे और अब राइट के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं और इसे भी इसके नीचे फिट कर लेंगे। अब इन तीनों टेक्स्ट को अच्छे से सेट कर लेंगे। उसके बाद इस वाइट वाले लाइन को 0.75 सेकंड पर लाएंगे और फिर टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और नीचे स्प्लिट का ऑप्शन है, स्प्लिट का चूज़ कर लेंगे तो ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। अब इसी तरह से इन दोनों टेक्स्ट को भी कर लेना है। इसे चूज़ करेंगे और फिर स्प्लिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये जो राइट वाला पार्ट स्प्लिट हुआ है इसे चूज़ करेंगे और यहाँ से इसे डिलीट कर लेंगे। इसी तरह से ऊपर के दोनों टेक्स्ट को डिलीट कर लेंगे और अब इस लाइन को 1.15 सेकंड पर लाएंगे और अब टी पर क्लिक करेंगे और फिर टेक्स्ट पर, अब ऐड हेडिंग पर और यहाँ पर My money don't jiggle jiggle type कर लेंगे। उसके बाद एफ एफ पर क्लिक करके इसके फॉन्ट को चेंज कर लेते हैं। फिर इस पर क्लिक करके इसके कलर को चूज़ कर लेंगे। उसके बाद राइट के आइकन पर क्लिक कर लेंगे और इसे इस तरह से स्क्रॉल करके यहाँ पर फिट कर लेंगे। और ये जो टेक्स्ट है इसे हमें इस फोटो तक लगाना है, तो हम इस फोटो के लास्ट में आ जाएंगे और नीचे स्प्लिट का ऑप्शन है तो हम स्प्लिट पर क्लिक कर लेंगे और इधर वाले पार्ट को डिलीट कर लेंगे। इसमें मैंने दो तीन वीडियो को लिया है तो यहाँ पर म्यूज़िक है तो हम यहाँ से साउंड को ऑफ कर लेते हैं और अब हम इसमें म्यूज़िक को ऐड कर लेते हैं। तो आप इंस्टाग्राम से इस रील्स को download कर लें। उसके बाद टैप टू ऐड सबटाइटल पर क्लिक करेंगे और फिर वीडियोस फोटोज़ पर और यहाँ से उस वीडियो को ले लेंगे और फिर नीचे हमें एक्सट्रैक्ट ऑडियो का एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो इसका ऑडियो यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, मतलब यहाँ पर इसका ऑडियो आ जाएगा। तो हम अब यहाँ से इस वीडियो को डिलीट कर लेते हैं क्योंकि मैंने इसका म्यूज़िक ले लिया है। और अब हमारा वीडियो रेडी हो गया है तो हम इसे एक बार प्ले करके चेक कर लेते हैं। जब आप इंस्टाग्राम में इस रील्स को अपलोड करिएगा तो मुझे टैग करना ना भूलिएगा। मेरे अकाउंट का यूज़र नेम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। और अब यहाँ से इसे सेव कर लेंगे।
और अब हम देख लेते हैं कि ये वीडियो कैसा बना है।
My money don't. It's gone. Gone. Gone.
इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से इस तरह के रील्स को एडिट कर सकते हैं।